Hello everyone, welcome back. और आज हम डिस्कस करेंगे एक SHORT TRICK जो रिलेटेड है HUCKLE THEORY से, और इसकी हेल्प से आप 30 सेकंड के अंदर क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, जिसके अंदर आपसे PI ELECTRON CHARGE DENSITY पूछा जाता है या फिर चार्ज ELECTRON DENSITY को पूछा जाता है। ठीक है, जो आपकी PI ELECTRON CHARGE DENSITY होती है उसको हम रो से रिप्रेजेंट करते हैं, और जो आपकी चार्ज ELECTRON DENSITY होती है उसको हम क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। ये SHORT TRICK तब काम आती है जब आपको कोई क्वेश्चन गिवन हो और उसमें कोई डेटा गिवन नहीं होता है। ठीक है, तो देखिए जो आपका क्वेश्चन आता है वो कुछ इस टाइप का आता है, find rho and Q at each carbon in a given compound, for example propyne cation. ठीक है, जैसे इस टाइप से आपको क्वेश्चन दे दिया जाएगा और उसमें पूछा जाएगा कि जो आपके कार्बन एटम हैं इस गिवन कंपाउंड के अंदर, उनके अंदर कार्बन जो हैं उन पे PI ELECTRON CHARGE DENSITY कितनी है और चार्ज ELECTRON DENSITY कितनी है। ठीक है, तो इसको अगर हम अपने मेथड से करें, लॉन्ग मेथड से, तो ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग होता है, लेकिन जैसे हम SHORT TRICK को एंड तक देख लेंगे हम इजीली 30 सेकेंड में इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व आउट कर पाएंगे। ठीक है, तो कुछ स्टेप्स हैं उनको देख लेते हैं। देखिए स्टेप्स क्या है। पहला स्टेप क्या है, give star and unstar to carbon atom in given compound alternatively. देखिए जैसे आपको ये एग्जांपल दिया गया है, ठीक है, तो आपको पहला काम क्या करना है, आपको स्टार और अनस्टार देना है अल्टरनेटिव वे में। ठीक है, तो जैसे देखिए इसको मैं स्टार दे देता हूँ, इसको अनस्टार, इन स्टार में इसको कुछ नहीं दे रहा हूँ। ठीक है, और फिर से स्टार, पहले को स्टार दिया, फिर दूसरे को अनस्टार बोले तो कोई भी स्टार नहीं देना है, फिर स्टार देना है। ठीक है, स्टार दिया, फिर नहीं दिया, फिर स्टार दिया, ऐसे ही अल्टरनेटिव मोड में हमको क्या करना है, स्टार और अनस्टार देना है। जैसे इस एग्जाम्पल में देख लेते हैं, पहले क्या दे देंगे, स्टार दे देंगे, दूसरे वाले को छोड़ देंगे, फिर से क्या देंगे, स्टार दे देंगे, फिर इसको छोड़ देंगे, फिर से क्या करेंगे, स्टार दे देंगे। ठीक है, ये पहला स्टेप हो गया है कि जो आपको गिवन कंपाउंड होगा उसमें सबसे पहले क्या काम करेंगे, हम स्टार और अनस्टार देंगे अल्टरनेटिव वे में। ठीक है, पहले स्टार देंगे, फिर छोड़ देंगे, फिर स्टार देंगे, फिर छोड़ देंगे। ठीक है, तो ये हमारा पहला स्टेप हो गया। सेकंड स्टेप क्या है, जो आपका अनस्टार है, देखिए इसको हमने स्टार दे दिया था, इसको छोड़ दिया था, इसको अनस्टार दे दिया था, स्टार दे दिया था, इसको छोड़ दिया था, फिर से इसको स्टार दे दिया था। ठीक है, तो बोल रहा है जो आपने अनस्टार है उसको जीरो रख दीजिए। ठीक है, जिनको आपने स्टार नहीं दिया है कार्बन को, उन पे क्या रख दो, जीरो रख दीजिए वहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे जीरो रख दीजिए, यहाँ पे फिर से जीरो रख दीजिए। ठीक है, जैसे इनको जीरो रखेंगे तो हमारा सेकंड स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, स्टार को छोड़कर जितने भी कार्बन है उनकी जगह पे क्या रखना है, हमें जीरो पुटअप कर देना है। ठीक है, अब तीसरे स्टेप पे आते हैं, let any star equal to X and makes zero. बोल रहा है किसी भी स्टार को आप एक जीरो एक्स पुट कर दीजिए, किसी भी स्टार को आप एक्स पुट कर दीजिए। देखिए यहाँ पे स्टार है तो उसको क्या पुट कर देता हूँ मैं, एक्स पुट कर देता हूँ। ठीक है, इसको जीरो ही रखेंगे, बाकी सबको ऐसे ही रखेंगे, इसको जीरो रखेंगे। अब क्या करना है, एंड मेक जीरो। देखिए इसको जीरो कब कैसे बना सकते हैं, अगर यहाँ पे माइनस एक्स हो, जब माइनस एक्स और प्लस एक्स जुड़ेंगे तब क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे हमें क्या रखना पड़ेगा, माइनस एक्स। समझ आया आपको। अब देखिए फिर से इसको जीरो बनाना है तो इसको जीरो कैसे बना सकते हैं, अगर यहाँ पे प्लस एक्स हो, जब दोनों ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, स्टार को एक्सपोर्ट कर देना है और उसे इस मैनर में रखना है पॉजिटिव नेगेटिव के साथ, जिससे जो उनके बीच वाला कार्बन है उस पर जीरो आ जाए। ठीक है, ये हमारा थर्ड स्टेप कंप्लीट हो गया है। अब हम जाते हैं फोर्थ स्टेप पे। तो देखिए इसके अंदर क्या है, स्क्वायर एंड ऐड, सभी का क्या कर दीजिए स्क्वायर। तो इन सब का स्क्वायर करके हम क्या करेंगे, उसको ऐड कर देंगे और उसको गिवन चार्ज के इक्वल रख देंगे। ठीक है, तो सभी का स्क्वायर कर लीजिए और उनको ऐड कर दीजिए और फिर क्या करेंगे, उसको गिवन चार्ज के इक्वल रख देंगे। जहाँ पे जो गिवन चार्ज है वो कितना है, प्लस है, आपको कोई चार्ज दिया रहेगा उसको हम इक्वल में रख देंगे। तो सबसे पहले क्या काम करेंगे, स्क्वायर कर लेते हैं। तो जैसे ही एक्स का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस जीरो का स्क्वायर करने से जीरो ही रहता है, माइनस एक्स का जब स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, जीरो का स्क्वायर तो जीरो ही रहेगा और एक्स का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, is equal to what, given charge. तो गिवन चार्ज यहाँ पे कितना है, प्लस है, एक है, तो यहाँ पे क्या रखेंगे, वन। ठीक है, अगर यहाँ पे माइनस चार्ज दिया होता तो माइनस वन रख लेते हैं। ठीक है, अब क्या करेंगे, इन सबको ऐड कर लेते हैं। तो देखिए एक एक्स स्क्वायर ये रहा, एक एक्स स्क्वायर ये रहा, एक एक्स स्क्वायर ये रहा, तो ये टोटल हो गया तुम्हारा हमारा three x square is equal to one. ठीक है भाई, अब आगे चलते हैं। यहाँ से हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेंगे। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई में है थ्री, तो इधर कहाँ चला जाएगा, इसके अपॉन में आ जाएगा। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई है, वन बाई थ्री आ गई है। स्टेप फिफ्थ में देखिए, calculate the value of x square जो हमने निकाल ली है, and the value of x square is Q. यही क्या होता है, क्यू होता है। क्यू क्या मतलब क्या है, ये क्या है, चार्ज electron density है। ठीक है, हमने चार्ज electron densitY निकाल लिया है एक्स स्क्वायर से। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है क्या, rho pi electron charge density को निकालना है। तो हमें पता है कि जो आपकी पाई PI ELECTRON DENSITY और चार्ज electron densitY होती है, उनका जो सम होता है वो क्या होता है, वन होता है। इसको हमेशा याद रखेंगे। अभी हमने क्यू की वैल्यू तो यहाँ से निकाल ली है, ठीक है, वन बाई थ्री अभी निकाली है, क्योंकि क्यू क्या होता है, एक्स स्क्वायर को क्या बोलते हैं, क्यू बोलते हैं। अब देखिए यहाँ से मैं फिर से उस स्ट्रक्चर को ड्रा कर लेता हूँ। आपका जो स्ट्रक्चर था कुछ ऐसे था, पांच कार्बन थे, ठीक है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर था, यहाँ पे तो जीरो था, यहाँ पे फिर से एक्स स्क्वायर था, जीरो और एक्स स्क्वायर ही तो था।
जो हमने क्यू की वैल्यू कैलकुलेट की वो कितना आया है, वन बाई थ्री। तो एक्स स्क्वायर की जगह क्या लिख सकते हैं, वन बाई थ्री। यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर है नहीं तो जीरो ही आएगा। यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन बाई थ्री, यहाँ पे जीरो ही रहेगा। और एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या है, वन बाई थ्री। ये तो हमारे पास क्या निकल के आ गया है, क्यू। अब हमें रो निकालना है ईच कार्बन पे, ठीक है। इस कार्बन पे निकालते हैं कितना रो है, तो ये फॉर्मूला है rho plus Q equal to one. तो यहाँ पे क्यू की वैल्यू पुट कर दीजिए। जैसे इसको कार्बन वन मान लेते हैं, सी वन, सी वन के लिए हम रो निकालने वाले हैं, तो रो का यहाँ से निकल जाएगा वन माइनस क्यू हो जाएगा यहाँ पे, तो रो is equal to are, यहाँ पे क्या है, क्यू की वैल्यू वन बाई थ्री। इसको जैसे ही मैं सोल्व आउट करूँगा तो मेरे पास क्या आएगा, टू बाई थ्री। इसका मतलब ये है कि इस कार्बन पे जो रो की वैल्यू है वो कितनी है, टू बाई थ्री है। रो की वैल्यू कितनी है, टू बाई थ्री। अब इसके लिए निकालेंगे सी टू के लिए, तो सी टू के लिए देखिए rho is equal to what, one minus Q. और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो क्यू की वैल्यू क्या है, जीरो है, तो rho is equal to what, one minus zero, ठीक है, तो वन ही आ जाएगा। इसका मतलब इस कार्बन पे क्या है, वन वैल्यू है किसकी, रो की। फिर से इसमें आएगा टू बाई थ्री, जैसे सोल्व आउट करेंगे क्योंकि यहाँ पे फिर से वन बाई थ्री है क्योंकि वैल्यू, यहाँ पे फिर से वन आएगा और यहाँ पे फिर से क्या आएगा, टू बाई थ्री, ठीक है। तो ये बहुत ही ईजी मेथड है, इससे हम क्या कर सकते हैं, ईजिली कार्बन्स के ऊपर क्यू और रो की वैल्यू क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेप क्या है, मैं फिर, फिर से आपको रिवाइज करा देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, किस क्वेश्चन जो आपको दिया होगा आपको उसको स्टार और अनस्टार देना है अल्टरनेटिव वे में, ठीक है। एक को स्टार देंगे, एक को छोड़ देंगे, फिर से स्टार देंगे, फिर से छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, स्टार को जो हमारा अनस्टार है सेकंड स्टेप में, इसको हम जीरो पुट कर देंगे। स्टार को ऐसे ही रखेंगे और जो अनस्टार है इसको जीरो पुट कर देंगे। सेकंड थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, किसी भी एक स्टार को एक्स मान लेंगे और हम पूरे इसको जीरो बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखिए स्टार को मैंने एक्स मान लिया है, ये तो जीरो था ही, इसको जीरो कैसे बना सकते हैं, अगर इसके सामने वाला जो एक्स है वो माइनस को हो, क्योंकि इन दोनों को जब ऐड करेंगे तभी तो यहाँ पे जीरो आएगा। ऐसे ही जैसे माइनस एक्स आ गया है और इसके आगे क्या है जीरो, तो जीरो कब बनेगा, अगर यहाँ पे प्लस एक्स हो, दोनों को ऐड करेंगे तब तो जीरो आना चाहिए। तो हम ओवरऑल ऐसे साइन खुद से ही लगाएंगे ताकि बीच वाला कार्बन जीरो वैल्यू दे, ठीक है। अब क्या करेंगे फोर्थ स्टेप में, इन सभी को स्क्वायर कर देंगे और ऐड कर देंगे और इसे गिवन चार्ज के इक्वल रख देंगे। तो हमने सभी का स्क्वायर कर दिया, यहाँ पे चार्ज गिवन वन था, अगर आपको टू दिया हो तो टू रख लेते हैं, ठीक है। और यहाँ से हमने एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल ली। मैंने आपको बताया जो एक्स स्क्वायर होता है वही तो क्यू होता है, चार्ज electron density क्या होता है, एक्स स्क्वायर होता है। मैंने यहाँ पे देखा, मैंने इसको यहाँ पे X square zero X square zero X square रखा हुआ है। एक्स स्क्वायर की वैल्यू तो कितनी आई है, वन बाई थ्री, तो मैंने पुट कर दिया सब जगह पे। यहाँ पे जीरो पहले से ही था। अब मुझे पता है फॉर्मूला होता है rho plus Q equal to what one, तो ईच कार्बन पे क्यू की वैल्यू भी अलग अलग है, तो रो की वैल्यू भी क्या आएंगी, अलग अलग आएंगी, ठीक है। तो मैंने सभी को इस फॉर्मूला से निकाल लिया। जैसे यहाँ पे क्यू की वैल्यू वन बाई थ्री थी, तो मैंने इसमें यहाँ पे क्यू की वैल्यू वन बाई थ्री रखा, तो रो की वैल्यू आ गई टू बाई थ्री। इस कार्बन पे क्यू की वैल्यू जीरो है तो रो की वैल्यू वन आ गई, ठीक है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।
चलिए क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं जो आपकी CSIR NET में पूछा गया था। देखिए इस क्वेश्चन को देखिए, according to Huckel theory pi electron charge on central carbon atom in propyl cation. ये आपको एक प्रॉब्लम आपकी आई थी CSIR NET के अंदर। तो इसमें पूछ रहा है कि जो आपको सेंट्रल कार्बन है इसके ऊपर PI ELECTRON चार्ज DENSITY कितनी है। इसका मतलब है क्या पूछ रहा है, रो पूछ रहा है। ये क्या पूछ रहा है हमसे, रो पूछ रहा है। तो सबसे पहले क्या काम करेंगे, जो आपको दिया हुआ है प्रॉब्लम उसको हम ऐसे रीड आउट, ऐसे रीड आउट कर लेंगे, लिख लेंगे, राइट डाउन कर लेंगे। पहले स्टेप में क्या करेंगे कि यहाँ पे स्टार दे देंगे, एक को छोड़ देंगे, फिर से इसको क्या दे देंगे, स्टार दे देंगे अल्टरनेटिव वे में। सेकंड स्टेप में क्या करेंगे कि जहाँ पे आपने अनस्टार किया हुआ है, यहाँ पे आपने स्टार नहीं लगाया है, उसकी जगह पे क्या पुट कर देंगे, जीरो पुट कर देंगे, है ना। यहाँ पे स्टार ऐसे ही है। थर्ड स्टेप में क्या करते थे कि स्टार को, किसी भी स्टार को हम क्या पुट कर देते थे, एक्स पुट कर देते हैं। तो कर दीजिए यहाँ पे एक्स पुट। ये स्टेप फर्स्ट है, ये स्टेप सेकंड है और ये स्टेप थर्ड है। तो फिर से लिख लेते हैं इसको, C H two positive. Star को क्या पुट करना है, एक्स, तो मैंने एक्स पुट किया, यहाँ पे जीरो है। ये जीरो कब बन सकता है, अगर यहाँ पे एक्स कैसा हो, माइनस का हो, क्योंकि इनको ऐड करेंगे तभी तो जीरो आएगा, ठीक है। अब फोर्थ स्टेप में क्या करते हैं, इनका स्क्वायर कर लेते हैं। तो कर लीजिए square, x square plus zero square का जीरो ही रहेगा, एक माइनस एक्स स्क्वायर का तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और इसे किसके को लगते हैं, चार्ज के। चार्ज कितना है, वन है, ठीक है, चार्ज कितना है, वन है। तो two x square equal to what, one आ गया है। एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे, वन बाई टू। जो आपका एक्स स्क्वायर होता है वही तो क्या होता है, वही तो क्यू होता है, तो क्यू निकल के आ गया। इसका मतलब ये है कि जो आपका एग्जाम्पल है, ये इस एग्जाम्पल आपका है, यहाँ पे क्या था, एक्स स्क्वायर था, यहाँ पे जीरो था, और यहाँ पे भी क्या है, एक्स स्क्वायर है। तो यहाँ पे जो क्यू की वैल्यू है वो कितनी आई, वन बाई टू, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे फिर से क्या, वन बाई टू। अब मुझे निकालना है क्या, रो। उसने पूछा है मेरे से रो, क्वेश्चन में देखिए रो पूछ रहा है, वो भी सेंट्रल एटम पे। तो मेरे पास फॉर्मूला क्या है, पी।